वो टकला आया नहीं, फिर गायब ही हो गया। हाँ, हम महाराष्ट्र बहुत बार गए, वो टकला आया ही नहीं, हम उसको बुलाते ही रहे, मुंबई भी गए, गायब ही हो गया, उसके बाल भी उड़ गए
गुरुजी, हम जबलपुर भी गए थे, मैं बहुत मिलने का मन नहीं, आज भी मतलब लग रहा था 50% आप बुलाओगे नहीं बुलाओगे, मन बहुत।
हैं, हम मिल नहीं पाए। चलो कोई बात आ नहीं, बुलाएंगे नहीं बुलाएंगे ऐसा लग रहा है। माइक ले लो, माइक। <laughs>
आज आपके चरण छू के ही जाएंगे बिना।
हनुमान जी की
आप हमेशा खुश रहो और भगवान आपको और हमारी उम्र पूरे भारत की उम्र दे दे।
धन्यवाद।
जय श्री राम।
जय श्री राम।
मैं राजनीति से तो नहीं ही, लेकिन मेरे को मोदी को बहुत चाहता हूँ। मोदी और योगी हमारे प्राण है भारत के। हमारे भारत देश में वो है तब तक कोई बाल बाका नहीं कर पाएगा हमारे भारत देश का। जय श्री राम। सतनाम साक्षी, हमारे गुरु का मंत्र है सतनाम साक्षी। टेऊराम महाराज जो कि अमरापुर दरबार है हमारे राजस्थान में, अभी
कहाँ पर है?
अमरापुर दरबार राजस्थान में है, बहुत फेमस है। सतनाम साक्षी उनका मंत्र है, वो भी हिंदू राष्ट्र वाले हैं और बहुत यानी कि हमारे प्रथम गुरु साईं टेऊराम जी महाराज हैं, उनका गुरु है हमारे वो। जय श्री राम।
आओ नजदीक, क्या समाधान चाहते हो?
बस आप तो अंतर्यामी है, जो मैं रखा हूँ लिखा हूँ सब
बालाजी अंतर्यामी, पूछो। पर्चे में क्या क्या लिख कर लाए हैं? निकालो अपना पर्चा।
मैं
<laughs>
भी लाया हूँ।
आओ, आप अपनी ही चर्चा करो, क्योंकि इतने ज्यादा तो पर्चे हम बना नहीं पाएंगे, लेकिन आप अपनी ही थोड़ा नजदीक आओ ताकि हमारा भी पर्चा पढ़ पाओ।
गुरु जी क्वेश्चन तो बहुत सारे हैं, लेकिन मैं 6 0 से चालू किया हूँ।
हाँ हाँ, बहुत सारे कितने? नहीं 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 नहीं, आपके साथ हैं,
हाँ 7 मैंने 0 से चालू किया है, 1 2 3 4 5 6।
झूठ नहीं बोलना है, हम बनाए रखे हुए हैं, साथ हैं।
जी जी जी, नहीं नहीं, हाँ 7 7 है जी गुरु जी। उनमें मैं पहला क्वेश्चन तो लिखा था जो मैं सबका भला हो, और जो जिहादी हिंदुओं की रैली में निशाना करते हैं उनका आधार कार्ड निरस्त होना चाहिए ताकि दूसरी बार वोट ही नहीं दे पाए उन लोग।
हाँ हाँ,
सबसे पहला ये, भारत सुखी रहेगा तो ऑटोमेटिक दुनिया सुखी रहेगी।
आप तीन प्रश्न कोई भी कर लो, ऊपर से, नीचे से, बीच से, जो तीन करोगे वही हमारे पर्चे में छपे मिले,
नेपाल से वीडियो डालेंगे आपके लिए। आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखना, जिससे आपको जैसे ही हम वीडियो डालें वह आपको प्राप्त हो जाए।
और तुम वही तीन करोगे जो हमारे पर्चे में लिखे। ये तुम्हारी क्षमता नहीं है कि तुम और कर लो कोई।
आप साक्षात भगवान के अवतार
अगली वीडियो मिलेंगे, उसके लिए जय श्री राम, जय
अरे नहीं,
हैं।
श्री बागेश्वर
हनुमान जी
हाँ नहीं,
धाम बालाजी
हम तो नालायक
हम
महाराज की जय।
मूर्ख हैं, उनकी दया है।
हनुमान, आप ही में हनुमान वास करते हैं।
तो मूर्ख नालायक बात जय श्री।
जय श्री राम, जय श्री राम।
पूछ लो तीन।
हमारा कारोबार थोड़ा पहले से कम हो गया है, थोड़ी तकलीफ है उसकी।
और गुरु माँ और सब सुखी रहे।
ठीक, पढ़ो। काम धाम रुक गया है, अवरोध हो गया है, 2 साल से दिक्कत है। कुलदेवी के लिए नवचंडी पाठ करवा दें, हिंदू राष्ट्र के काम पर कृपा होगी पक्का। बच्चों की उन्नति व पूरा परिवार स्वस्थ व प्रसन्न रहेगा, किसी की भी नजर नहीं लगेगी। वह 8 महीने बाद कारोबार तेज चलेगा। जाओ, आशीर्वाद है।
राम जय श्री राम, जय श्री राम, सीता राम, जय श्री राम।
ऊपर की लाइन में पर्चे में लिख करके लाए हैं, आपने 0 से 7 तक के 6 क्रम डाले हैं, टोटल 7 प्रश्न हैं। लास्ट में आपने कहा कृपा बनी रहे, सदा जुड़े रहें, ये भी आशीर्वाद।
बोल बागेश्वर धाम की जय, सन्यासी बाबा की जय।
आपको दीक्षा भी देंगे हनुमान जी की, वही हम 1 मिनट में निकाल के आपको बताएं।
गुरुजी मेरी माँ के कमर में दर्द है तो वो भी उनकी साथ में आई है, उनकी भी अर्जी स्वीकार करिए। और मेरी बहन की ना बेटी चले गई है, मतलब आ नहीं रही है, तो उनके लिए आप कुछ बताइए उपाय, या कब आएगी कि नहीं आएगी। और मैं मायके ससुराल दोनों में सब सुखी रहे, कृपा आपकी।
ठीक है, बेटा नहीं चाहिए तुम्हें?
जी
बेटा
मेरे को चाहिए। आप अंतर्यामी हो। <laughs> गुरुजी मैं आपको बहुत बहुत मन से याद करती हूँ, दिल से। और मैंने 1 जनवरी से आपके लिए उपवास रखी हूँ, अभी तक मैं कुछ, मैं सोची आप प्रसाद खिलाओगे अपने हाथ से तब खाऊंगी। मैं मतलब एक दिन, एक दो दिन फलाहार की थी, उसके बाद मैं कुछ भी नहीं खाई हूँ।
हे भगवान।
1 जनवरी से जब तक आप रायपुर आएंगे आपके दर्शन करूंगी, उसके बाद ही कुछ खा पाऊंगी।
हाँ, माँ को कमर की नस दब गई, शरीर में दर्द हो गया है, और बहन जी वाला हम अर्जी अभी स्वीकार नहीं हो पा रही, बालक बाली हो रही है और बालक बाली आज्ञा हमारे पास आ चुकी है।
जी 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 वो जी
डॉक्टरी सलाह थोड़ी लेनी होगी आपको, कुछ ट्यूब दिक्कत आ गई है गर्भाशय में थोड़ी सी, और आप डॉक्टरी सलाह चलाओ, गोपाल सहस्त्रनाम का पाठ करो, हम बंधन करेंगे, हनुमान जी दया करेंगे।
जी जी
जाओ बहन, भगवान ने चाहा दूसरी संतति की किलकारी गूंजेगी तुम्हारे घर पर।
बागेश्वर धाम की
बिल्कुल, ये तुम्हारी व्रत का फल है।
जी जी
हम किसी का उधार नहीं रखते हैं।
<laughs> जी
तुम दुनिया को मांग रहे, अपने लिए नहीं मांग रहे। कुछ रहो, जाओ उसको ले वाले आइए।
जी
आओ धाम पे, धाम आ रहे, अब तुम पक्के चेला हो गए हमारे। ये लो जाओ कल्याण।
जी।
अरे पर्चा हम टीवी पे ही दिखा पाए आपका।
राम गुरुजी सीताराम। चलो सदा जय, चलो पढ़ लो।
गुरुजी मायके और ससुराल दोनों में सब ठीक रहे, सब आशीर्वाद गुरुजी, और दोनों भाइयों का कारोबार चले, दोनों जेठ का सबका ठीक है।
अच्छा चलो, बिल्कुल बहना, बिल्कुल मेरी बहना, बिल्कुल खूब चले, खूब चले। तुम्हारे गांव को, मोहल्ला को, छत्तीसगढ़ को, सबको कारोबार चले।
जय हिंदू राष्ट्र की, सतनाम साक्षी, जय श्री राम, जय हनुमान।
जय हो, जय हो, जय मेरी बहना, मेरी बहना, बस खुश रहो। बस मैं नहीं बहना, नहीं नहीं, आप दूर से प्रणाम। ठीक बहना, धाम आओ फिर। सीताराम। बाद में भजन सुनाना। हमने ये पा लिया, ये तुम पाओ बहना, अपना व्रत पूर्ण करो। अच्छा कैसे हो आप? राम सीताराम।
बागेश्वर धाम की जय,
बोलो सन्यासी बाबा की, बागेश्वर धाम की, बालाजी सरकार की।
जय बालाजी सरकार की जय, जय।
कहाँ से हैं आप?
मैं रायपुर से ही हूँ,
हो रायपुर में कहाँ रहते हैं?
शंकर नगर में रहता हूँ और मैं आपके यहाँ पहली बार ही आया हूँ।
हम्म
हमारे कनाडा से दो मेहमान आए हैं, मेरी डेढ़ सास और साड़ू भाई, और बॉम्बे से मेरी साली।
हम्म हम्म
उनके लिए खास हम लोग यहाँ आए हैं।
हम्म
उनके लिए हमने अर्जी लगाई थी और आपकी कृपा हम पर हुई, आपकी बहुत मेहरबानी। मेरी मिसेस सुंदरकांड बहुत ज़्यादा करती है, हाँ बहुत ज़्यादा, उन्हीं का प्रताप है
हम्म। अच्छा, वाह, उन्हीं का प्रताप होगा हनुमान जी का। क्या समाधान चाहते हैं आप?
जी। परमात्मा की असीम कृपा है, आपकी कृपा से सब ठीक है, कहीं कोई दिक्कत नहीं। मेरा घर परिवार भाई बंधु सब बहुत अच्छे हैं। अभी थोड़ी फाइनेंशियल दिक्कत चल रही है, बाकी ऊपर वाले की कृपा है। मेरे ससुराल पक्ष में मेरे साले को थोड़ी तकलीफ है, बाकी सब अच्छा है।
साले को क्या हो गया?
मेरी साले की मिसेज की अभी डेथ हो गई और बिजनेस में उसको तकलीफ है थोड़ी, बाकी सब अच्छा।
अरे राम, सभी सुखी हैं, शांति हैं, रहेंगे, परिवार में कृपा है, बनी हो रहेगी, हो जाएगी। रिश्तेदार की साले की अर्जी लेकर आए हैं, बालाजी हनुमान जी की कृपा से वह उन्नति करेंगे, पुनः व्यापार उनका तीक्ष्ण हो जाएगा। एक बार दर्शन करवा देना आशीर्वाद है।
जय हो बागेश्वर धाम की जय हो। आपकी बहुत कृपा रहे मेरे पर।
एक बार वो आ सकते हैं क्या?
आप जब बोले मैं बुला लूँगा, ऐसी कोई दिक्कत नहीं। आप जब वहाँ मार्च में वहाँ रहेंगे तो मैं वहाँ ले आऊँगा उनको।
धाम पे ले आना।
हाँ, मैं इनसे आपका टाइम टेबल ले लूँगा कब रहेंगे।
कुछ प्रॉपर्टियों के कारण।
नहीं, प्रॉपर्टी की उतनी दिक्कत नहीं, बिजनेस का जो थोड़ा, हाँ अच्छा, साले साहब
नहीं नहीं, आपकी चर्चा नहीं कर रहे हैं। हाँ, उनको अवरोध बहुत बन रहा है और उनको एक बार हमारे पास भेजो, हम उनको कंस्ट्रक्शन मार्ग में डालना चाह रहे हैं बड़े लेवल पर।
हाँ, बंद रहा है बहुत। हाँ, अच्छा, बहुत छोटा काम है, बहुत छोटा काम है।
तो हाँ, आप उनको हमारे पास भेजो क्योंकि अभी वो बहुत स्ट्रेस में है।
हाँ, बाकी मैं और मेरा भाई बहुत मेहनत कर रहा है, उसकी मेहरबानी, आपकी मेहरबानी, हम दोनों भाई और मेरे कजिन ब्रदर सबकी, हम लोगों की बहुत अच्छा परिवार है, बहुत सब अच्छा है।
खूब सफल हो गए।
मैं बताना,
पूरे परिवार को
सिर्फ थोड़ी सी सिर्फ थोड़ी सी फाइनेंशियल दिक्कत है, बाकी सब आपकी कृपा है।
किसी की नजर ना लगे, उसके लिए हम एक कवच देंगे। हमारे पास प्रमुख अर्जी आपकी रिश्तेदार की आई, साले साहब की, हमें उनके लिए विशेष विधि करनी है, उन्हें स्ट्रेस से बाहर निकालना है, उनकी व्यापार उन्नति का करना है, उनको जो है अभी वर्तमान में विचित्र परिस्थितियों से हमें बचवाना है, अभी वो विचित्र परिस्थितियों से जूझ रहे हैं।
हाँ हाँ,
आप उनको मार्च में या आप जब भी समय अनुकूल लगे आप ले आना, आपके लिए हम एक कवच दे देंगे, जय जय रहेगी। और उनको बता देना गुरुजी ने ये प्रॉपर्टी वाला कहा है, उसकी वो तैयारी करें, आशीर्वाद है।
उसका प्रॉपर्टी का है। अच्छा सब।
का बर्थडे है तो उसको भी है।
ओ, हमारी शुभकामनाएं करना, हैप्पी बर्थडे।
Thank you.
ये मिठाई दे देना।
मुझे आपकी हंसी और ताली बहुत अच्छी लगी।
जय हो माँ, thank you, धन्यवाद।
और इनको आप दर्शन दे सकते हैं अभी।
हाँ हम मिल लेंगे, एक मिनट, आशीर्वाद दिलवा देना, पक्का पक्का पक्का। खुश? चलो अगला नंबर। राम गुरुजी सीताराम, दोनों हाथ उठा के बोलो बागेश्वर धाम की, दिव्य दरबार की। नजदीक आओ। और क्या नाम है?
शुभम साहू।
पूछिए,
मेरा एक ही प्रॉब्लम है करियर को लेके, मतलब कभी डिसाइड नहीं कर सकता, मतलब मन बहुत विचलित होता है, भावुक बहुत ज़्यादा हो जाता हूँ। बस एक ही दिक्कत है मेरा,
क्या चाहते हैं आप?
वही समझ नहीं आ रहा है क्या चाहता हूँ।
अच्छा, तैयारी कुछ कर रहे हैं?
अभी मेरा बीटेक कंप्लीट हो गया है, गवर्नमेंट कॉलेज से किया हूँ, और अभी पापा के साथ दुकानदारी करता हूँ, कपड़े का बिजनेस है हम लोग का।
ठीक है, हमने आपका यहां से शुरू किया। सोचते हुए बैठे थे कि सत्य क्या है, दोस्तों से हंसी खिल्ली उड़ा रहे थे, पर्चा की चर्चा कर रहे थे। वैसे हनुमान भक्त हैं आप, शिवम जी हैं, व्यापार कृपा 100% रहेगी, आगे सफल होंगे। सावधानी, 2 साल बाद एक विवाद बनेगा, नौकरी योग आपके भाग्य में नहीं है, अपना खुद का काम डालें तो निश्चित रूप से सफल होंगे, आशीर्वाद है।
जय जय सिया राम।
हाँ या ना?
100% सही,
एकदम सही। अब कहो तो तुम्हारी छिड़ाई करें,
वही नहीं करना है।
तुम्हारा मोबाइल बहुत चल रहा है, इलू इलू में फंस गए बेटे।
कहो तो हम लड़ाई करवा दें, एक नहीं दो हैं। ना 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 ना, मेरा सोना मेरा बाबू। अच्छा और क्या है स्वीटी? हम बहुत आगे बढ़ जाए अभी। फिर दो बातें हैं, आपको आज से सब बंद करना। इमोशनली ब्लैकमेलिंग में फंस जाते हो आप, इमोशनली बातों में फंस जाते हो, टाइम वहाँ ज़्यादा देने लगे हो। और एक और तुम्हारी दिक्कत हुई, एक बहुत गंदी आदत हो गई तुम्हारी। ये हम तुम्हें दो चीज़ें माइक से नहीं बोल रहे ताकि तुम्हारी बेइज्जती ना हो, इज्जत बची रहे। ये बहुत ज़्यादा ओवर, समझ गए? और ये दोनों आज से बंद हो जाएं, नहीं तो अगली बार इंटरनेशनल चैनल पर तुम्हारी खिंचाई करेंगे। उसमें क्या है बेटा, इस कारण से तुम्हें थोड़ा सा नेत्रों में भी दिक्कत हो गई और सिर की भी पीड़ा शुरू हो गई, और साथ में ये भी दिक्कत हो रही है जो बोलना नहीं चाहिए माइक से, हम थोड़ा अमर्यादित बोल रहे हैं, पर ये कई बार ये और ये बहुत ज़्यादा हो गया और ये हो रहा है, बर्बाद हो जाओगे। और तुम क्या समझते थे गुरु को पता नहीं है?
मैंने सोचा था अर्जी नहीं लगेगा, लेकिन लग गया। <laughs>
अब तुम्हें भरोसा हो गया,
मेरे को शुरू से भरोसा है,
अब ना करना हमारी खिल्ली।
मैं नहीं कर रहा था।
तो कौन कौन बैठा था वहां?
वहाँ मैं हूँ और मेरा छोटा भाई है, जो मतलब स्टाफ है, उसको मैं छोटा भाई मानता हूँ।
ये हमने डिलीट कर दिया, पूरा काट दिया। आज से इस पे पक्का कोई शिकायत तो नहीं मिलेगी इसमें।
जी।
ये जो नीचे वाला लिखा ना, हमको ना भूल जाना है, पक्का
आपको कैसे भूल सकता हूँ?
मेरा प्यारो, ठीक, ये हमने बंद कर दिया
जो आपने बोला वो मैं बनूंगा कि नहीं?
है, श्योर 100%।
बाबा जी बैठे हैं।
जो कह दिया वो कटता नहीं। <laughs> जाओ पांव पल्लो, अच्छे चेला हो। अच्छा यहीं पास में रहते क्या हैं? खुश रहो, अच्छा रहा, जाओ, आशीर्वाद, जय सिया राम। ओ क्यों रो रही थी आप? क्यों रो रही थी?
आपसे मिलने के लिए।
I am sorry. कहाँ से हो आप?
छत्तीसगढ़।
अरे छत्तीसगढ़ में कहाँ से? हम भी छत्तीसगढ़ के ही तो हैं।
कुरुद।
है?
कुरुद।
कुरुद? कुरुद ये कहां पड़ता है? कुरुद धमतरी।
धमतरी।
हाँ, हम धमतरी जानते हैं, वहां पर वो है अंगार मोती वाली माता हैं।
हाँ,
हाँ, तो तुम रो क्यों रही थी?
आपसे मिलने के लिए।
लो अब मिल लिया, अब ना रो, अब आंसू क्यों भरे, अब हंसो। माए देखो, माए देखो, हंसो, दांत निकालो। नहीं निकालने दांत? कैसे ही निकालने, निकालो दांत। क्या नाम है तुम्हारा?
गुनगुन।
गुनगुन। ये क्या नाम है तुम्हारा? बहुत अच्छा नाम है। आ करो। और कौन आया है?
मम्मी।
मम्मी आई तुम्हारी? अच्छा, तो तुम बागेश्वर धाम आई कब?
एक बार और गई हूँ।
हैं?
एक बार और आई।
हैं?
एक बार और आई हूँ।
हैं? आ करो, आ करो। हाँ
खाना तो दो।
बाबा जी दे रहे ना, मना नहीं देते, प्रसाद है।
अच्छा, तो हम खाएं ले, खुश रहो, किसी के नजर न लगे, जाओ। और कोई बात आज्ञा हमारे लिए? हाँ देव आज्ञा।
बाबा, मेरे पापा 3 साल से लापता हैं।
ओ माँ आई तुम्हारी, उनको बुला लो, इनकी माँ को मंच पर पहुंचा दिया जाए। खुश बेटा, फोटो लाई उनका?
हाँ।
ठीक है, माँ को बुलाओ, जाओ। इनका नाम तो लिखा ना, टीकम सिंह राजू।
हाँ। हाँ।
आपकी माँ को बुलाओ हमारे पास, इनको, इनकी माँ को प्रवेश करवाओ। आओ बहन, माइक लो, आप परिचय माइक से दे सकती हैं।
मैं धमतरी से आई हूँ, धमतरी कुरुद से आई हूँ।
अच्छा, पहली बार आई?
ये सेकेंड बार है महाराज जी धाम।
अच्छा, दरबार में पहले कहाँ गई थी?
और यही रायपुर वाले में गई थी और दरबार भी गई हूँ बागेश्वर धाम, नहीं मिल पाई, फोटो नहीं लगी है,
मिल नहीं पाई? अच्छा, अर्जी नहीं लगी है? ठीक है। आपने यहाँ किसी को अपना विषय अवगत तो नहीं कराया? खैर बिटिया बता चुकी हमें, बिटिया ने हमको फोटो भी दी, नाम लिखी वाली फोटो दी हमको, राजू ऐसा कुछ लिखा है।
नहीं बताई।
और चलिए नजदीक आओ। हमें जो आज्ञा गुरुजी की लगी हमने इनका डिटेल निकाल कर रखा, माइक में ना बताएं। ओके, पूरे परिवार को जय सिया राम।
दोस्तों, चतरा सुनसरी नेपाल से ऐसे ही bageshwar dham sarkar की वीडियो हम आप लोगों के लिए लाते रहेंगे। आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, क्योंकि बागेश्वर धाम पर हम रहते हैं और ऐसी ही दिव्य दरबार और कथाओं की वीडियो अपने चैनल के माध्यम से अपलोड करते रहें। और आपसे बताना चाहें, bageshwar dham sarkar 22 अप्रैल से 24 अप्रैल तक बागेश्वर धाम पर दिव्य महादरबार लगाएंगे। इस बीच को अगर आपको आना है बागेश्वर धाम पर तो आप आ सकते हैं और दिव्य दरबार का आप आनंद प्राप्त कर सकते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, देख सकते हैं चतरा सुनसरी नेपाल में bageshwar dham sarkar के कथा आगमन पर 5 दिन की दिवसीय कथा और एक दिन का भव्य दिव्य दरबार लगा, जिसके दौरान लाखों की संख्या में यहाँ पर श्रद्धालु आए। देख सकते हैं सभी लोग यहाँ पर आए हुए हैं और दिव्य दरबार और कथा का आनंद ले रहे हैं। ऐसी ही वीडियो हम डालेंगे और आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, जिससे आपको लगातार हमारे चैनल के माध्यम से वीडियो प्राप्त होती रहे। अगली वीडियो मिलेंगे, उसके लिए जय श्री राम, जय श्री बागेश्वर धाम बालाजी महाराज की जय, सन्यासी बाबा की जय, bageshwar dham sarkar की जय।